हेलो बच्चों, welcome to our channel KV360। ये है क्लास सेकंड की EVs की बुक का चैप्टर our clothes और इसकी आज हम करेंगे एक्सरसाइज। तो चलिए देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है टिक द करेक्ट आंसर। यहाँ पर 1 2 3 4 क्वेश्चंस दिए गए और यहाँ पर ऑप्शंस भी हैं, 1 2 3, 3 ऑप्शंस भी हैं हर एक क्वेश्चन में और उनका क्या करना है, हमें टिक करना है, सही आंसर को टिक करना है। We wear cotton clothes in, हम cotton clothes कब पहनते हैं? समर में, विंटर में या रेनी सीजन में। तो सभी को पता है जो cotton clothes होते हैं हम पहनते हैं समर में, इसको टिक कर दिया। We wear a dash in a school, हम स्कूल में क्या कॉस्ट्यूम पहनते हैं, यूनिफॉर्म पहनते हैं या टी शर्ट पहनते हैं? तो यूनिफॉर्म हम कब कहाँ पहनते हैं? स्कूल में पहनते हैं, यूनिफॉर्म को टिक कर दिया। नेक्स्ट है a special dress for special job is called, जो स्पेशल ड्रेस होती है जॉब के लिए उसको क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म बोलते हैं या कॉस्ट्यूम बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म को टिक कर दिया। Next, during the rainy season we wear, हम क्या पहनते हैं रेनी सीजन के में? Raincoat, gum boots, both of these, तो हम पहनते हैं रेनकोट। नेक्स्ट है what kind of clothes keep a school, तो इस जो किस तरह के क्लॉथ्स होते हैं हमें कूल रखते हैं, तो वो होते हैं cotton clothes, C O double T O N cotton, C L O T H E S cotton clothes, ठीक है। नेक्स्ट है why do we wear a woollen clothes in winter, हम वुलन क्लॉथ्स विंटर में क्यों पहनते हैं? Because they keep us warm in winter, वो हमें क्या करते हैं, विंटर में वार्म रखते हैं। Name some items made of leather, leather से बने हुए कुछ आइटम्स के नाम हमें बताने हैं। तो पहला हो जाएगा हमारा, आपने लेदर की बॉल सुना होगा तो लेदर की बॉल बनती है। दूसरा लेदर का बैग बनता है। इसके अलावा बेल्ट बनती है, ठीक है। इसके अलावा और क्या हो सकता है, शूज़ बनते हैं। तो ये सारे आइटम्स किससे बनते हैं, लेदर से बनते हैं। नेक्स्ट है what is a costume, costume क्या होता है? तो ये होता है a particular type of dress is called a costume. तो पर्टिकुलर टाइप की जो ड्रेस होती है उसको क्या बोलते हैं, कॉस्ट्यूम पहनते हैं, बोलते हैं, जो एक जगह पर लोग पहनते हैं। What is a uniform, uniform क्या है? तो इसको बोलेंगे clothes according to, clothes according to job are called यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म, ठीक है। नेक्स्ट है name five people who wear uniform. अब आपको बताना है पांच ऐसे पर्सन जो यूनिफॉर्म पहनते हैं, वो हो गए doctor, a lawyer, a chef, student, soldier. तो ये लोग कौन हैं, ये क्या करते हैं, ये पहनते हैं uniform. Next question we have fill in the blanks with suitable words. यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए, umbrella, woollen, silk worm, cotton, sheep, और इसके बाद कुछ स्टेटमेंट हैं जो बीच में ब्लैंक स्पेस है इनमें, इसको हमें क्या करना है, पूरा करना है इन वर्ड्स से। तो चलिए देख लेते हैं। Dash clothes absorb the sweat. कौन से क्लॉथ्स स्वेट को एब्जॉर्ब करते हैं, तो वो होते हैं कॉटन। कॉटन के हम क्लॉथ्स का पहनते हैं, गर्मियों में समर में पहनते हैं, तो ये कॉटन हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है we wear dash clothes in winter. हम विंटर में क्लॉथ्स पहनते हैं कौन से, ये आ गया woollen, woollen clothes. Next we get wool from, जो वूल होती है, ऊन होती है, हमें कहाँ से मिलती है, शीप से मिलती है, इससे S H double E P, sheep. Next we get silk from, silk हमें मिलती है कहाँ से, सिल्क वॉर्म से, सिल्क वॉर्म से। नेक्स्ट है we use an dash on a rainy day. हम रेनी डे में क्या यूज करते हैं, ऊपर जो लिखा हुआ है अम्ब्रेला, तो यहाँ पर ये अम्ब्रेला जाएगा, umbrella. Next name three clothes. अब आपको थ्री क्लॉथ्स के नाम बताने हैं, कौन से, जो we wear in summer, summer में हम जो क्लॉथ्स पहनते हैं उनके नाम। पहला तो हो गया शर्ट, वुलन शर्ट हो जाएगा, sorry cotton shirt, cotton shirt, shorts, इसके अलावा क्या पहन सकते हैं, T shirt, T shirt, frock, ठीक है, ये हो जाएंगे। Next we wear in winter, winter में हम क्या पहनते हैं, जैकेट पहनते हैं, G A C K E T jacket. इसके अलावा हम स्वेटर पहनते हैं, स्वेटर का वुलन, यहाँ पर हम लिख सकते हैं वुलन कैप, कैप पहनते हैं ना। तो ये थी हमारी आज की एक्सरसाइज जो हमारा chapter था our clothes की। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.